तो कैसा लगा अब्रोच सीजन टू का ट्रेलर? सच कहूं तो इस वेब सीरीज का ट्रेलर मुझे खास जादा पसंद आया नहीं ओनन एबरेज लगा क्यों लगा? क्योंकि इस तरह का सब्जेट को लेके इसके पहले बहुत सारे वेब सीरीज बन चुका है इसमें नयापन ऐसा कुछ है या नहीं यह ट्रेलर से देखके पता नहीं चलेगा पूरा वेब सीरीज देखना पड़ेगा यह वेब सीरीज का कहानी इंडियान मोस्ट प्यरलेज किताब से लिया गया है अगर कहानी का बात किया जाए तो पाकिस्तान का टेरोरिस ओर्गनाइजेशन और उनका जो ग्रूप लीडर से पाकिस्तान मिलेटरी के मदद से इंडिया में जो पेक करेंसी है वो लेके आने का मतब समुंदर के रास्ते से तो मुंबाई के रास्ते से अरब सागर के रास्ते से वो लेके आने का कोशिस कर रहा है और इंडिया के 25 जगा पर आर्डेक समले का साजिस कर रहा है इस साजिस को इंडियन आर्मिलेटरी पोर्स इंडिया नार्मिक ऐसे इसको ट जम्दार परफॉर्म वो की ए डायलोग डेलिवरी जिस तरह से बताया बहुत ही पसंद आया मुझे अब आता हूँ मैं आविर चाटर जी के बारे में इंडियान आर्मी के क्याप्टेन और इंकाम टैक्स ऑफिसर प्रदी भठाचारिया के करेक्टर में आविर चाटर जी ने फूरा एकदम साफ नहीं था अब ये जो केरेक्टर ये वो बंगाली है इस हिसाब से उस तरह को अगर एक्सेन रखा गया है तो देट इस गूड और सपोर्टिंग एक्टर और भी संजाय सूरी का जो एक्टिंग था वो ठीक था था कुछ जादा कुछ खास अच्छा तो उनका ट्रेलर में कुछ दाता है वो लोग दिखे भी नहीं तो जब तक मैं वेज सीरीज पुरा ना देखू तो उनके बारे में कहना उकलत होगा इस ट्रेलर का जो बीजी एम था ये मुझे बहुत पसंद आया बहुत अच्छा था और रिलेटेबल था बहुत पसंद आया सिनमाटोग्रफी सिनमाटोग्रफी बहुत ही लाजवाब होंगा था इसा नहीं कह सकता कि वो ट्रेलर बहुत ही कम हिस्सा है इतना भी है मुझे एक दम ठीक ठाग लागा अब रोग का जो सीजन टू है वो 24 जून को सॉनी लिफ्स एप में स्ट्रेमिंग होगा आप लोग देखिए मैं भी देखूंगा देखके आप लोग बताईए आपको कैसा लगा में भी बताऊंगा रिव्यू के साथ कि मुझे कैसा आया देखिए कोई भी वेब सेरीस देखने से पहले अगर में या कोई भी रिव्यूर बोल रहा है खड़ाब है अच्छा है टेलर को देख देखने के बाद आपका जो कॉमेंट के आपका जो मतविया है सोचल नेटवर्ट में बहुत से जगह है इस ट्विटर फेस्बूक इंस्टाग्यम बताईए